नमस्कार दोस्तो बारत सरकार में दोस्तो जबरदस 12 पास के लिए वेकेंसी आउट होगी है दोस्तो वन विबाग में तो दोस्तो आज की वीडियो में बात करेंगे आपको अप्लाई कैसे करना है सेलेप है के जेज कराई टिक आपकी पोस्टिंग कहां पे होगी और कौन- दोस्तो चैनल को लाइक करो सब्सक्राइब करो वीडियो को शेर कर देना चले शार्ट करते हैं दोस्तो बेसिकली जो वेकेंसी निकलिए वो निकलिए गौर्मेंट ओफ इंडिया यानि की बारत सरकार में प्रोपर सरकारी नोग रहे दोस्तो कोई प्राइबिटाइशन या 27 साल होनी चाहिए इसमें जो सेलरी मिलेगी दोस्तो आपको मिलेगी सेवंध पे कमिशन के लेवल टू के तो इसमें जो आपकी सेलरी बनती है इन एंड 25 से 30 जार के बीच में बनती है क्योंकि सेंटरल गोर्मेंट के अनाउंस मिलते हैं जैसे की मेडिकल फैसिलिटी एचार इसमें जो आपकी पोस्टिंग कहां पे होते तो मैं आपको बता दूश्टिंग होगी तमिन लाडू कोईंब तूर में इसमें आगे हम बात करते हैं जो आपकी फोम भरने का क्राइटीरिया है फीस कितनी लगेगी दोस्तो सबसे पहले आपको डिमांड राफ्ट बनवाना है अगर आप UR या OBC से बिलोंग करते तीन सो रुपे का और अगर आप SC, STI, Women Candidate है तो सो रुपे का दिमांड राफ्ट बनेगा दिमांड राफ्ट बनेगा दोस्तो डिरेक्टर IFGTB कोईंबटूर के नाम से दोस्तों यहां तक आपको काफी अच्छे समझे अब दोस्त पहले पहले आपको फोम भेजना है अब फोम भरने का क्राइटीरिय आपको बता जाता है दोस्तों आपको कमेंड आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है और कमेंड सेक्शन में भी डाल दूंगा इसका अड़र्टाइजमेंट का लिंक और एप्लिकेशन फोम का लिंक आपक के नीचे अपने signature करने है दोस्तों इसमें post का नाम नाम और signature तीनों चीज कर देना इसके साथ आपको original dd और अपने सारे documents जैसे के educational qualification experience id card जो जो आपके पास documents है और अगर आप age relaxation लेना चाहते तो अपनी category का certificate सब कुछ attest करके आपको send कर देने हैं दोस्तों इस address पर तो दोस्तों इसके अलावा आपका कोई और सवाल या suggestion हो तो आप comment section में लिख सकते हैं उसे बात कर सकते हैं thank you so much for watching my videos